असलाम अलेकुम, हेलो एब्रीवन, वेलकम बैक टू ओफला चानल, आज मैं आपके साथ शेर कर रही हूँ टमाटे गोश्का सालन जो बहुत ही टेस्टी बनता है, चलिए बनाना शुरू करते हैं, त्रेशर कुकर लेकर फ्लेम को ओन कर लिया है, 2-3 स्पून्स ओयल इसमें 2 मीडियम साइज चॉप्ड ओनियंज डालेंगे, प्यास को थोड़ा पकाना है, 3-4 मिनिट्स के लिए, इसमें 6 से 7 हरीमिच डाल रही हूँ 1 टेबल स्पून अधरकलहसन मसाला, 2 आफ टीजपून स्पून हल्दी, 1 टेबल स्पून लाल मिड्ज पौरडर, 1 टेबल स्पून नमक, 1 टीजपून धनिया पौरडर डाल कर मिक्स करना है, मसालें अपने टेस्ट के अकौर्डिंग डाल दीजए 250 ग्राम मटन को अच्छा वाश करके रख ली हूँ, इसमें डाल कर मिक्स करना है इसमें वन ग्लास पानी डाल कर, प्रेशर कुकर का लिट बन करके सीटी लगा कर, तीन से चार विसल साने तक पकाएंगे तब तक के लिए टमाटे यह कट करेंगे हौफ केजी टमाटे उसको अच्छा वाश करके रख ली हूँ, इसको रफली चॉप करेंगे फोर विजल्स आ चुके हैं, फ्लेम को आफ करके थंडा होने यह के बाद लीड ओपन करेंगे रफली चॉप डोमाटोस स्वाद अनुसार नमक टेस्ट करके डाल लीजिए और बिल्कुल थोड़ा पानी डालेंगे आपके सालन में अल्रेडी थोड़ा पानी है तो मज डालिए लिड बन करके दो सीटी आने तक पकाएंगे दो सीटी आ चुके है फ्लेम को आफ करके थंडा होने के बाद लिड ओपन करिए मटन पीसेस को एक बॉल में निकाल देंगे माशर के हल्प से लाइट माश कर लीजिए स्पून के हल्प से भी माश कर सकते हैं फ्लेम को आउन करके इसमे बारिक कटी हुई धनिया के पत्रे डाल कर मिक्स करेंगे और मटन पीसेस को डाल कर फाइम मिनिट्स के लिए हाई फ्लेम पर पकाएंगे फाइम मिनिट्स के बाद फ्लेम को लो करके यह तेल छुटने तक पकाएंगे तेल छुट चुका है सालन में को आफ करके एक बॉल में सर्फ करेंगे आप इस रेसिपे को जरूर ट्राई करिए आपको इस रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कर आई अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ और सब्सक्राइब करेए मेरे चैनल को और साथ में जो लाइक ओन हैं इसको भी प्रेस करिए ताकि जो भी वीडियोस अप्लोड करूँगी इसके नोटिफिकेशन्स आपको मिल सके थैंक यू फर वाचिंग अलाफीस बाबाई टेक केर